हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ग्लोरी स्टडी पॉइंट क्लासेस में। मैं Shivam sharma. दोस्तों, शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी टेट एग्ज़ाम को लेकर सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है, जिसको आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा। आपको एक एक चीज़ क्लियर कर दूंगा कि सी जो सीटेट एग्ज़ाम होता है उसको लेकर केंद्र सरकार ने क्या फैसला लिया है। पूरी एक एक चीज़ आपको अच्छे से क्लियर कर दी जाएगी। वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक ज़रूर बने रहें। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, हम सीटेट प्रिपरेशन के लिए न्यू वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं। न्यू वीडियो का मतलब ये है कि नया सेशन स्टार्ट हो रहा है, जो 2021 में एग्ज़ाम होना है सीटेट का, उसके लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी गई है। यानी आज शाम को हमारा पहला वीडियो अपलोड होगा, वो आपका ईवीएस का रहेगा। तो वीडियो को ज़रूर आप वॉच करें, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको सीटेट से जुड़ा हर एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपको इसका बेनिफिट मिले। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे टेट एग्ज़ाम को लेके सरकार ने क्या फैसला लिया है। तो आइए देखते हैं। यहाँ लिखा है, देखो, शिक्षक पात्रता परीक्षा पर सरकार का बड़ा फैसला। आगे बात करते हैं क्या फैसला है। ये देखो, अमर उजाला का ऑफिशियल पेज है, उस पर लिखा हुआ है। यहाँ पे हम बात करेंगे, लिखा है शिक्षा शिक्षा मंत्रालय ने दी बड़ी राहत, शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी टीईटी योग्यता प्रमाण पत्र की वैधता अवधि आजीवन की गई। यानी पहले जो ये सात वर्ष का था, यानी सीटेट एग्ज़ाम अगर कोई पास कर लेता था टीचिंग के लिए तो वो सात वर्ष का होता था, बट अब इसे बढ़ा के क्या कर दिया, लाइफ टाइम कर दिया है, आजीवन कर दिया। यानी अगर कोई एक बार सीटेट एग्ज़ाम पास कर लेगा तो उसे बार बार सीटेट एग्ज़ाम पास करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, एक कोई अगर चाहता है कि मैं अपना स्कोर क्या करूँ, बढ़ा लूँ, उसके लिए एग्ज़ाम दे, तो वो उसको ज़रूर दे सकता है, ऐसी कोई इसमें रोक टोक नहीं है। देखो लिखा है, शिक्षक पात्रता परीक्षा योग्यता प्रमाण पत्र की वैधता अवधि सात वर्ष से बढ़ाकर क्या कर दी गई है, आजीवन कर दी गई है। आगे भी पढ़ेंगे हम क्या क्या नियम इसके लिए नियम लागू किए गए हैं, आगे भी देखें। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने बड़ा फैसला करते हुए शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी योग्यता प्रमाण पत्र की वैधता अवधि सात वर्ष से बढ़ाकर आजीवन कर दी है। इतना ही नहीं, केंद्र सरकार के निर्देशों के अनुसार यह फैसला तत्काल लागू किया जा रहा है। यानी जो अभी हमारा सीटेट का एग्ज़ाम होगा या जो अभी पिछले साल एग्ज़ाम हो चुका है, उस पर भी ये नियम क्या होंगे, लागू होंगे। 2011 में ये बताया जा रहा था कि ये नियम लागू किया जाएगा, बट अभी तक लागू नहीं किया गया था। बट इस साल यानी 2021 में इसे लागू कर दिया गया है। तो जिन्होंने अभी कुछ टाइम पहले ही, दो चार साल पहले सीटेट एग्ज़ाम को पास किया है और उनकी जैसे सात आठ साल हो गए हैं उन्हें एक सीटेट पास करे हुए, और उनकी एग्ज़ाम की क्या करते हैं, वो किसी शिक्षक पात्रता हो, जैसे अपना टीचिंग के लिए कोई फॉर्म नहीं भर पा रहे थे, उनकी अवधि उन्हें दोबारा सीटेट क्लियर करना पड़ रहा था। बट अगर उन्होंने पहले अब क्लियर करा हुआ है सात आठ साल पहले, तो उनका सी टी सी टेट का वही क्या सर्टिफिकेट अपना काम कर जाएगा और वो शिक्षक भर्ती के लिए क्या हो जाएंगे, एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है। तो आप इसे पूरा ढंग से पढ़ लेते हैं और अच्छे तरीके से यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है।
साथ ही केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने बयान के अनुसार यह फैसला 10 साल पहले की तारीख 1 जनवरी 2011 से लागू किया गया, यानी इसे पहले कब 1 जनवरी 2011 से लागू किया जाना था। अब यहाँ देखेंगे, यानी इन सालों में जिनके भी प्रमाण पत्रों की अवधि क्या हो गई है, समाप्त हो चुकी है, यानी पूरी हो चुकी है, वह भी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के लिए क्या होंगे, पात्र होंगे, उन्हें बार बार परीक्षा में भाग लेने की आवश्यकता नहीं रहेगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने कहा कि संबंधित राज्य, केंद्र शासित प्रदेश उन उम्मीदवारों को नए टीईटी प्रमाण पत्र जारी करने या जारी करने के लिए आवश्यक कार्रवाई करेंगे। ठीक है, आवश्यक कार्रवाई करेंगे जिनकी सात वर्ष की अवधि पहले ही समाप्त हो चुकी है, यानी जिनकी क्या होगी, सात वर्ष की अवधि पहले ही समाप्त हो चुकी है, उनके लिए क्या होगा, कार्रवाई करके नया प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं हमारे शिक्षा मंत्री जो हैं रमेश पोखरियाल जी ने क्या आगे ट्वीट किया है, आगे पूरा पढ़ लेते हैं। यहाँ पे देखेंगे, ये कल तीन जून का ट्वीट है। Validity period of teacher teachers eligibility test, जिसे टैट आप बोलेंगे, qualifying certificate has been extended from years to seven years. Sorry, यहाँ सेवन कट हो गया, देख लेते हैं दोबारा। यहाँ सेवन ईयर लिखा है, उसके ऊपर लाइन आ गई थी। यहाँ देखेंगे extended from seven year to lifetime with retrospective effect from 2011, यानी ये जो डिसीजन लेना चाहिए था ये 2011 में फॉलो होता, बट अभी तक नहीं हुआ था, तो 2021 में इसे क्या कर दिया गया है, लागू कर दिया गया है। हमारे शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी ने इसे क्या कर दिया, लागू कर दिया है। अब जो है, जो C TET exam, TET exam आप क्वालिफाई करते हैं, कोई सा भी टेट अपना सी टेट एग्ज़ाम है, जो भी बच्चे टेट के लिए तैयारी कर रहे हैं तो वो चाहे किसी भी स्टेट के रहने वाले हों, सबको सबके लिए क्या होगा, उसकी वैलिडिटी क्या हो गई है, लाइफ टाइम हो गई है। तो इस वीडियो में आपको मैंने यही जानकारी देनी थी। ठीक है, तो चैनल पे अगर पहली बार आप वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपको इसी तरीके की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो इसके बाद मैंने आपको बताया ही है, हम अपना सी टेट से रिलेटेड वीडियो अपलोड करेंगे, जो आपका क्या होगा, सबसे पहले ईवीएस का होगा। हम पहले ईवीएस का बेसिक क्लियर करेंगे, पूरा बेस से हम स्टार्ट करेंगे और पूरा पैडागोजी वगैरह सारे पोर्शन आपके क्लियर किए जाएंगे। आपको डेली वीडियो अपलोड मिलेगा। ठीक है, आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कीजिए। 2021 में आपको अपना एग्ज़ाम क्लियर करना है, हम आपके साथ हैं, पूरा आपको सपोर्ट किया जाएगा। तो मिलते हैं अपनी वीडियो के साथ। Thank you.